Asia Cup दो हज़ार तेईस का एक और महामुकाबला श्रीलंका और भारत के बीच में खेला गया। खैर, इसे मुकाबला कहना भी गलत, ये महामुकाबला था जहां श्रीलंका अपना पहला मुकाबला बांग्लादेश को हराकर आ रहा था और भारतीय क्रिकेट टीम पाकिस्तान को औंधे मुंह गिराकर आ रही थी और इस मुकाबले में रोमांच की सारी हदें पार हो गई। ये मुकाबला जहां भारतीय टीम का पलड़ा भारी नजर आ रहा था, लेकिन श्रीलंका ने दिखाया वो किसी से कम नहीं है। हम आपको बताएंगे कैसे पहले भारतीय बल्लेबाज स्ट्रगल करते हुए नजर आए, उसमें रोहित ने कैसे बड़ा कीर्तिमान स्थापित किया, लेकिन उसके बाद एक ऐसा टोटल जिसे आसानी से चेज किया जा सकता था। फिर कप्तान Rohit Sharma की कप्तानी और भारतीय गेंदबाजों की शानदार गेंदबाजी। हम आपको बताएंगे कैसे एक नब्बे प्रतिशत हारे हुए मुकाबले को टीम इंडिया जीत गया। हम आपको बताएंगे जीत के बाद पॉइंट्स टेबल में क्या बड़े बदलाव हुए हैं और कैसे पाकिस्तान को भी भारत की जीत से फायदा हुआ है। चलिए आइए आपको बताते हैं सब कुछ इस एक खास हाइलाइट्स वीडियो में। बताएंगे आपको कैसे हारे हुए मुकाबले को जीता, पूरा हाईलाइट हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि अपडेट आपको मिलती रहे और कमेंट में बताएं फाइनल में आप भारत के साथ किसे देखना चाहते हैं। दरअसल इस मुकाबले को जीतकर कैसे भारत ने फाइनल में जगह बनाई है, पॉइंट्स टेबल का क्या हाल है, लेकिन उससे पहले जानते हैं इस मुकाबले का पूरा हाईलाइट क्या रहा है, ये मुकाबला किस तरह से चला है। सबसे पहले बता दें कि कप्तान Rohit Sharma ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। कप्तान Rohit Sharma और शुभमन गिल पहले बल्लेबाजी करने आए, दोनों ने अच्छी शुरुआत करी। कप्तान Rohit Sharma ने अड़तालीस बॉल पर तिरपन रन की अर्धशतकीय पारी खेली, दस हजार रन बनाने वाले खिलाड़ी बने। लेकिन उसके साथ शुभमन गिल आज थोड़ा स्ट्रगल करते हुए नजर आए, पच्चीस बॉल पर उन्नीस रन बनाए और भारत को पहला विकेट शुभमन गिल के रूप में लगा अस्सी रन पर। यानी अस्सी रन की ओपनिंग पार्टनरशिप देखकर तो आप उम्मीद करेंगे कि श्रीलंका के खिलाफ भारत बड़ा स्कोर बनाएगा। लेकिन उसके बाद नब्बे रन पर दूसरा विकेट भारत खोती है विराट कोहली के रूप में, जिन्होंने केवल तीन रन बनाए। वेलालागा की गेंद पर वो आउट हो गए। शुभमन गिल को भी वेलालागा ने ही चलता किया था। उसके बाद इक्यानवे रन पर तीसरा विकेट Rohit Sharma के रूप में टीम इंडिया को लगा। लगातार तीनों खिलाड़ियों को वेलालागा ने बाहर का रास्ता दिखाया। उसके बाद हालांकि के एल राहुल और ईशान किशन ने पारी को संभाला, लेकिन के एल राहुल को भी वेलालागा ने बाहर का रास्ता दिखा दिया और उसके साथ में ईशान किशन भी। तो कुल मिलाकर भारतीय क्रिकेट टीम जो अस्सी रन पर पहला विकेट गंवाती है और भारतीय क्रिकेट टीम जो कहीं ना कहीं उसके बाद में भारत का मिडल ऑर्डर स्ट्रगल करता हुआ नजर आया। ईशान किशन और के एल राहुल के आउट हो जाने के बाद हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा पारी को संभालने का पूरा प्रयास करते हैं, लेकिन जडेजा उस टच में ही नजर नहीं आए। जो स्पिन ट्रैक पर गेंद घूम रही थी वो बल्ले से संपर्क ही नहीं हो रहा था। हार्दिक पांड्या भी कुछ वैसा ही कर रहे थे। हार्दिक पांड्या ने अठारह बॉल खेली लेकिन केवल पांच रन बनाए। रविंद्र जडेजा ने उन्नीस बॉल खेली लेकिन केवल चार रन बनाए। कुल मिलाकर भारतीय के बल्लेबाज जो ऑलराउंडर थे वो फ्लॉप रहे। अक्षर पटेल ने हालांकि एक छोर जरूर संभाला था लेकिन उनको किसी का साथ नहीं मिला।
छत्तीस बॉल पर छब्बीस रन बनाए। आखिरकार उनचासवें ओवर में बड़े शॉट लगाने के चक्कर में आउट हो गए। जसप्रीत बुमराह, Kuldeep Yadav और मोहम्मद सिराज को भी बल्लेबाजी करने का मौका मिला। टीम इंडिया पूरे पचास ओवर ही नहीं खेली और इंडिया दो सौ तेरह रन पर ही ऑल आउट हो गई। लगा कि शायद अब तो जो श्रीलंकन क्रिकेट टीम है इस स्कोर को बड़े आसानी से चेज कर लेगी, क्योंकि उन्हें यहां पर खेलने का ज्यादा एक्सपीरियंसेस हैं और क्योंकि आपको ज्यादा रन नहीं चाहिए इसीलिए आप टेस्ट की तरह इस खेल सकते हैं। लेकिन भारतीय गेंदबाजी लाइनअप के आगे कहां श्रीलंका के खिलाड़ी टिकने वाले थे। दरअसल श्रीलंका को पहला झटका जसप्रीत बुमराह देते हैं उनके पथुम निसांका का, जो छह रन बनाकर आउट हो गए। सातवें रन पर पहला विकेट गंवाने के बाद पच्चीस रन पर दूसरा विकेट, पच्चीस रन पर तीसरा विकेट। श्रीलंका का टॉप ऑर्डर पूरी तरह से ध्वस्त नजर आया। और उसके बाद अगर आप बात करेंगे तो श्रीलंकन क्रिकेट टीम ने महज निन्यानवे रन के अंदर छह विकेट गंवा दिए। लगा कि अब श्रीलंका बड़े मार्जिन से हारेगा। भारत की गेंदबाजी की बात करें तो जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज नई गेंद से विकेट चटकाते हैं, Kuldeep Yadav कहर बरपाते हैं। लेकिन निन्यानवे रन पर छह विकेट गंवाने के बाद शानदार वापसी करी है श्रीलंकन क्रिकेट टीम ने, जिसमें धनंजय डी सिल्वा और वेलालागे, वो वेलालागे जो भारत के पांच विकेट चटाते हैं और वो वेलालागे जो भारत के खिलाफ इतने रन बनाते हैं कि सर्वाधिक स्कोरर बन जाते हैं। धनंजय डी सिल्वा अगर टिकते तो शायद ये एक तरफा मुकाबला हो जाता, शायद भारत इस मुकाबले को नहीं जीत पाता। लेकिन धनंजय डी सिल्वा को आउट करने का काम रविंद्र जडेजा ने किया। एक अच्छी पार्टनरशिप, अर्धशतकीय की पार्टनरशिप लगी, लगा कि मुकाबला खींच लेंगे धनंजय डी सिल्वा और वेलालागे, लेकिन धनंजय डी सिल्वा के आउट होने के बाद कोई भी खिलाड़ी नहीं चला और बॉलर्स तो खास तौर पर नहीं। भारतीय गेंदबाजी लाइनअप की बात करेंगे तो एक बार फिर Kuldeep Yadav ने चार विकेट, बड़े विकेट चटकाए हैं। जसप्रीत बुमराह ने दो विकेट, मोहम्मद सिराज, हार्दिक पांड्या ने एक एक विकेट चटकाए हैं। रविंद्र जडेजा को दो विकेट मिले हैं, लेकिन अक्षर पटेल को विकेट नहीं मिला। और हम आपको बता दें कि टीम इंडिया इस मुकाबले को जीत जाती है क्योंकि वो एक सौ बहत्तर रन पर ही ऑल आउट हो जाती है और श्रीलंकन क्रिकेट टीम को हार का सामना करना पड़ता है इकतालीस रन से। और इसके बाद पॉइंट्स टेबल में बवाल पैदा हो गया है। चलिए आपको बताते हैं पॉइंट्स टेबल, लेकिन उससे पहले हम आपको यह भी तो बताना चाहेंगे इस मुकाबले के दरमियान कई बार कप्तान Rohit Sharma मॉडल में नजर आए। दरअसल Rohit Sharma डी आर एस को लेकर काफी एक्टिव मोड में नजर आए। Rohit Sharma ने कुछ ऐसी शानदार फील्डिंग्स करी जिसने हर किसी को हैरान किया। Rohit Sharma अच्छी कप्तानी करते नजर आए, जहां उन्होंने पहले दस ओवर के अंदर तेज गेंदबाजों का इस्तेमाल किया, जो तारीफ काबिल था, क्योंकि हर किसी का मानना था कि जडेजा को लगाए पहले ही ओवर से, लेकिन वहां रोहित की अच्छी कप्तानी देखने को मिली। उसके साथ साथ में रोहित ने अपने गेंदबाजों का अच्छा इस्तेमाल किया, कप्तानी अच्छी करी, प्रेशर मुकाबले में कहीं ना कहीं अपनी जो टैलेंट है वो दिखाया है और Rohit Sharma ने बल्लेबाजी भी कमाल की करी थी। लेकिन अब चलिए पॉइंट्स टेबल की बात कर ही लेते हैं। पॉइंट्स टेबल की बात करते हैं तो यहां पर आपको सुपर फोर के अंदर हर एक टीम ने दो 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 मुकाबले खेल लिए हैं।
अब दो ही मुकाबले बचे हैं सुपर फोर के, एक खेला जाएगा इंडिया बांग्लादेश के बीच में और एक खेला जाएगा श्रीलंका पाकिस्तान के बीच में। लेकिन हम आपको ये भी बता दें कि बांग्लादेश तो बाहर हो चुकी है, चौथे पायदान पर है, दो में से दो मुकाबले हारी हैं, जीरो पॉइंट के साथ में ये बाहर हो चुकी है, इनका अब कोई फाइनल से लेना देना नहीं है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम दूसरे पायदान पर है, दो में से एक जीता एक हारा, दो पॉइंट माइनस में नेट रन रेट बड़ी दिक्कत पैदा तब करती जब आज इंडिया हार जाती, लेकिन आज तो पाकिस्तान भी इंडिया का सपोर्ट कर रहा था और कह रहा था कि इंडिया श्रीलंका को हरा देता कि हम आपको फाइनल में खेलने आएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि श्रीलंकन क्रिकेट टीम जो पहले अब दूसरे पायदान पर है, दो में से एक जीता एक हारा, दो पॉइंट के साथ में, और इंडिया पहले पायदान पर है, दो में से दो जीते हैं चार पॉइंट के साथ में, और net run rate two point six nine zero यानी काफी अच्छी नेट रन रेट है जिसकी वजह से वो पहले पायदान पर आ चुके हैं। अब इंडिया क्वालिफाई कर चुका है, आप ये मान सकते हैं, क्योंकि अब एक मुकाबला है श्रीलंका पाकिस्तान का, उसमें कोई भी टीम जीतेगी वो फाइनल में जाएगी, और बांग्लादेश अगर इंडिया के खिलाफ जीत भी जाता है तो चार पॉइंट वो हासिल कर नहीं पाएगा। मतलब इंडिया का फाइनल हंड्रेड परसेंट तय है, हंड्रेड परसेंट। लेकिन दूसरी टीम कौन होगी, श्रीलंका या पाकिस्तान, जो मुकाबला खेला जाएगा, जो जीतेगा वो फाइनल में भारत से बढ़ेगा। अब देखने वाली बात है क्या पाकिस्तान आएगा फाइनल में, मजा आएगा अगर पाकिस्तान में फाइनल खेलने आता है। इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।